दोस्तों, अगर आपको थकान लगी रहती है, काम करने की इच्छा नहीं होती है, समय से पहले आपके बाल ग्रे हो रहे हैं या आपके बाल टूट रहे हैं, नाखूनों में दर्द रहता है, मांसपेशियों में दर्द रहता है, तो कहीं ना कहीं आपके शरीर में विटामिन्स और मिनरल्स की कमी है। अगर आपके शरीर में विटामिन और मिनरल्स की कमी है तो ये वीडियो आप अवश्य देखें, यह वीडियो आपके काम में आएगा। तो इसे शुरू से लेकर अंत तक अवश्य देखें। apnapharmazone के एक नए और इन्फॉर्मेटिव वीडियो में आप सबका स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे becadexamin capsule को और जानेंगे यह किस काम में यूज़ होता है, इसके Side Effects क्या हैं, इसकी डोज हमें कितनी लेनी चाहिए, क्या वाकई में becadexamin काम करता है। एक ऑनेस्ट रिव्यू के लिए आप इस वीडियो को अवश्य देखें। दोस्तों, becadexamin एक डाइटरी सप्लीमेंट है। इसका मतलब है कि जो चीज़ें हमारे डाइट से हमें नहीं मिलती हैं उन कमियों को पूरा करने में ये हमारी मदद करता है। तो यह एक डाइटरी सप्लीमेंट है दोस्तों, जिसमें मिनरल्स और विटामिन्स भरपूर मात्रा में उपलब्ध हैं। इसका इस्तेमाल हम विटामिन्स और मिनरल्स की कमी को पूरा करने के लिए कर सकते हैं। becadexamin एक सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल है जो कि ग्लैक्सो जी एस के यानी ग्लैक्सो स्मिथ क्लाइन द्वारा बनाया गया हुआ है। एक सर्व में यानी एक यह एक कंटेनर आता है, उस कंटेनर में 30 कैप्सूल होते हैं जिसकी मार्केट में कीमत इक्यावन रुपये है यानी फिफ्टी वन रुपीज़ है, जो कि हर एक सर्व एक कैप्सूल जो है वो नियर अबाउट एक रुपये सत्तर पैसे का पड़ता है, जो कि सबसे इकोनॉमिकल है और बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट देता है। अब दोस्तों, जैसा कि हम जानते हैं, हमारी बॉडी को अच्छा परफॉर्म करने के लिए, काम करने के लिए विटामिन्स और मिनरल्स की ज़रूरत होती है। अब वह ज़रूरत जो है इन कैप्सूल्स के द्वारा पूरी की जा सकती है। यह हमारे बॉडी में डेवलपमेंट, आइज़ की ग्रोथ, बोन्स की ग्रोथ, ऑर्गन्स की रख रखाव में मदद करता है, मेंटेनेंस भी करता है, साथ में अगर इनकी क्योर यानी उपचार की ज़रूरत है वह भी यह पूरा करता है। विटामिन्स की, जैसा कि हम जानते हैं दोस्तों, विटामिन्स की कमी से बाल हमारे झड़ने लगते हैं, हमारे अंदर ऊर्जा की कमी हो जाती है, हमें थकान महसूस होती है, आलस भरा रहता है, हमें अनीमिया होता है। ऐसी समस्याओं को दूर करने के लिए हम becadexamin का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों becadexamin के composition की। जैसा कि becadexamin एक मल्टी मिनरल विटामिन का composition है। इसके अंदर vitamin B six, vitamin B twelve, vitamin B one, magnesium, iron, calcium, vitamin C, vitamin A प्रचुर मात्रा में उपलब्ध है। अब बात करते हैं इसकी डोज की। दोस्तों, becadexamin की जो डोज है वह रोगी के रोग के अनुसार दी जाती है, यानी अगर आपके अंदर मिनरल्स और विटामिन्स की कमी है तो आप इसे उसी के आधार पर ले सकते हैं। अमूमन डॉक्टर इसे दिन में एक बार खाना खाने से पहले या खाना खाने के बाद दूध या पानी के साथ लेने की सलाह देता है।
दोस्तों, बात करते हैं कि हम यह becadexamin capsule कब और कैसे ले सकते हैं, हमें कब लेना चाहिए या इसके जो है वो Uses क्या हैं, इसके बेनिफिट्स क्या हैं। तो दोस्तों, शरीर में अगर विटामिन्स की कमी हो रही है तो becadexamin सबसे अच्छा उपचार है। शरीर में कमजोरी हो, थकान हो या हमें एनर्जी लेवल बड़ा कम फील कर रहा हो, आलस हो रही हो, सुस्ती हो रही हो, तो हम इसे ले सकते हैं। अगर हमारी इम्यूनिटी कमज़ोर हो गई, यानी हमें जुकाम, खांसी, बुखार बहुत जल्दी लगता है, तो हम इसे ले सकते हैं। यह आँखों से संबंधित विकारों को भी दूर करता है, जैसे हमें आँख में रोशनी कम हो रही है, रात को हमें कम दिखाई दे, जैसे नाइट ब्लाइंडनेस है, इसके अंदर विटामिन ए है, डी है, तो हम इसे ले सकते हैं। आँख के नीचे अगर काले धब्बे बन रहे हैं उसमें बहुत अच्छा काम करता है। यह रात को भी देखने में मदद करता है। अल्जाइमर जैसी बीमारी में भी ये इसका बड़ा अच्छा इस्तेमाल है, आप उसे ले सकते हैं। हमारी स्किन को यह हेल्थी बनाता है। अगर धूप से हमारी स्किन बर्न हो गई है, ऐसे में जलन होती है स्किन पे, उसे दूर करने में यह मदद करता है। अगर हमारे बाल टूट रहे हैं, झड़ रहे हैं, पतले हो गए हैं, आप इसे लेना शुरू कीजिए, हमारे बाल ठीक हो जाएंगे। अगर नाखून में हमारे दर्द रहता है, नाखून टूट रहे हों, ब्रिटल हो गए हैं, उसमें बहुत अच्छा काम करते हैं। बॉडी में एसेंशियल मिनरल्स की कमी हो जाती है, जैसे पोटाशियम की कमी है, तो ये उसमें बड़ा अच्छा काम करता है। अगर हमारे आ, अगर ब्लड के अंदर कॉपर की मात्रा ज़्यादा हो गई है, उसकी टॉक्सिसिटी हो गई है, उस केस में हम इसको दे सकते हैं। ये एज ए एमिटिक काम करता है। अगर हमारे अंदर हड्डियाँ कमज़ोर हैं, कैल्शियम की कमी है, उसे भी ये दूर करने में मदद करता है। फॉलिक एसिड की अगर कमी हो रही है तो उस केस में भी हम इसको ले सकते हैं। ये हमारे बॉडी के अंदर फॉलिक एसिड को बढ़ाता है, जिससे हमारी खून की मात्रा बढ़ती है। अगर हमारे मुंह में छाले हो रहे हों, साइड्स में कट लग रहे हों होंठों के, वहाँ पे बहुत अच्छा काम करता है ये। मसूड़ों से खून आ रहा हो, उसके अंदर विटामिन सी है, ये उसको भी ठीक करता है। रात को सोते समय अगर हमें नाइट लेग सिंड्रोम हो रहा हो, वहाँ पे बहुत अच्छा काम करता है। अगर हमें भूख नहीं लग रही है, हमारा वज़न नहीं बढ़ रहा है, तो ये भूख बढ़ाने में भी मदद करता है। जिम जाने वाले बच्चों इसको ले सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर वह सारी चीज़ें ज़रूरत के हिसाब से पड़ी हैं जो हमारी बॉडी की स्ट्रेंथ में मदद करती है। दोस्तों, इस कैप्सूल्स को लेने से पहले हमें कुछ सावधानियां भी बरतनी चाहिए। जैसे अगर हमने अल्कोहल ले रखा है तो हमें इस कैप्सूल को लेना अवॉइड करना चाहिए। अगर माताएं बहनें ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स ले रही हैं, यानी गर्भ निरोधक गोलियां ले रही हैं, तो इस कैप्सूल को लेने से पहले वे अपने डॉक्टर की सलाह अवश्य लें। अगर प्रेग्नेंट लेडी हैं तो वो इसे अवॉइड करें या अपने डॉक्टर की सलाह लें। माताएं अगर बच्चों को दूध पिला रही हैं, लैक्टेटिंग मदर है, उन्हें भी यह कैप्सूल लेने से पहले अपने डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए। अब जानते हैं दोस्तों इसके Side Effects के। हालांकि यह एक मल्टी मिनरल्स और विटामिन composition है, इसके Side Effects बहुत कम हैं, फिर भी जो लोग इन मिनरल्स विटामिन से एलर्जिक हैं उन्हें इन्हें नहीं लेना चाहिए। इसे हल्की फुल्की स्वेलिंग आ सकती है, ईचिंग हो सकती है, डायरिया हो सकता है, पेट डिस्टर्ब हो सकता है हमारा, तो अगर ऐसा हो रहा है तो हमें इसको अवॉइड कर देना चाहिए।
यह था दोस्तों becadexamin के बारे में। आशा करता हूँ आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हुआ हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, एक लाइक ज़रूर दें और एक सब्सक्राइब भी करें। मिलते हैं अगले वीडियो में एक और टॉपिक के साथ। तब तक के लिए।